हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का bioworld के यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों आज ये सभी जुड़ जाइए। देखिए कल जो रात में 10 बजे आपकी मैथ की टेस्ट हुई थी उसका सॉल्यूशन लेकर के आए हैं, यानी कि mission PM 2022 math test 3 का सॉल्यूशन लेकर के आए हैं। ठीक है, आप लोग यदि यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो आप लोग को थोड़ा सा लगता होगा कि टेस्ट कहाँ हुआ था, तो आपको बता देना चाहता हूँ ये टेस्ट क्या हुआ था, पेड कोर्स में हुई थी, यानी एप्लीकेशन पर। ठीक है, यदि आप लोग भी चाहते हैं कि Bihar paramedical की तैयारी बेहतरीन ढंग से करें तो आप क्या कीजिए, हमारे यूट्यूब चैनल bioworld से ज़रूर जुड़ जाए और पेड, पेड कोर्स को क्या करें, ज़रूर से ज्वाइन करें। पेड कोर्स ज्वाइन करने का प्रोसेस क्या है तो उस पर ऑलरेडी बना हुआ है वीडियो, आप लोग थोड़ा सा उसको देख करके और पेड कोर्स को ज़रूर से ज्वाइन करें। अच्छा, पेड कोर्स में आपको सुविधा क्या सब मिलेगा वही बता देते हैं। पहला नंबर पर क्या मिलेगा आपको, डेली लाइव क्लास मिलेगा। क्या मिलेगा, डेली लाइव क्लास मिलेगी। और क्या होगा, प्रत्येक संडे को पर संडे यानी टेस्ट होगी आपकी। ठीक है, पर संडे टेस्ट होगी। और क्या होगा ना, चैप्टर वाइज आपको सभी का नोट्स भी मिलेगा। तो चलिए आज का जो टेस्ट हुआ था उसका थोड़ा सा रिजल्ट आप लोग को बता देते हैं, क्या ठीक रहेगा बताना। आप सभी रिजल्ट देखने से पहले थोड़ा सा सेशन को क्या करें, लाइक कर दें और अपने सारे दोस्तों के ग्रुप में क्या करें, शेयर भी कर दें दीजिए, ताकि अधिक से अधिक स्टूडेंट जुड़ सके। ठीक है, चलिए आज जो टॉप है आज का स्टूडेंट उसको दिखाते हैं आप लोग को। चलिए देखिए क्या है, नीतू कुमारी। क्या है ये नीतू कुमारी, उसका क्या प्रोफाइल पिक लगाई है थोड़ा सा देख लीजिएगा। नीतू कुमारी क्या किए हैं, 75 मार्क का क्वेश्चन पूछे थे, यानी एक मार्क, एक क्वेश्चन कितना, 5 मार्क का, और 15 क्वेश्चन था, तो ये कितना हो गया आपका 75। इसने क्या किया होगा, 15 में 15 क्वेश्चन को बनाया था, जिसके बदले में ये 75 नंबर ला करके पहला स्थान प्राप्त किए हैं। और देखिए क्या मिला इसको, कौन सा कैप मिला है। ठीक है, और वो भी कितना, 13 मिनट मात्र इक्यावन सेकेंड, सॉरी 15 सेकेंड में, 13 मिनट 15 सेकेंड में। तो यदि आप लोग भी थोड़ा सा मेहनत अगर करते तो आप लोग भी ला सकते थे। हालांकि इसका सोल्यूशन हम इस वीडियो में बताएंगे आपको कितना नॉर्मल क्वेश्चन पूछे थे और कितना आसान क्वेश्चन था। ठीक है, देखिए यदि क्वेश्चन आसान नहीं रहता ना तो ये भी 75 में 75 नहीं ले आती।
और देखिए वही दूसरा नंबर पर आज का स्टूडेंट कौन है टॉपर? दूसरा नंबर पर है क्या? प्रिया प्रकाश। प्रिया प्रकाश जो है ये भी पचहत्तर नंबर लाई है, लेकिन देखिए अब प्रिया प्रकाश बोली कि सर हमको काहे नहीं क्या मिला, एक नंबर का स्थान मिला। तो देखिए एक नंबर का स्थान एप्लीकेशन जो है ना ऑटोमेटिक सब कुछ कर लेता है। एक नंबर का स्थान जो कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेगा उसको मिलेगा, ठीक है। देखिए तेरह मिनट पंद्रह सेकेंड में किया, जबकि ये सत्रह मिनट सत्ताईस सेकेंड में किया है। तो चलिए कोई दिक्कत नहीं, आपको भी हम क्या करते हैं पहला स्थान ही देते हैं, ठीक है। तो दूसरे नंबर पर क्या है, प्रिया प्रकाश। उसके बाद देखिए आपका तीसरे नंबर पर कौन सा है, तीसरे नंबर पर है क्या, रूपम सिंह। चलिए रूपम सिंह इस बार थोड़ा सा आप मेहनत किए, अच्छी बात है, मेहनत करना ज़रूरी है। रूपम सिंह क्या किया है, पचहत्तर पचहत्तर में से क्या किया है, ये सत्तर मार्क लाई है, यानी एक क्वेश्चन गलत किया है ये, ठीक है। तो कोई बात नहीं, थोड़ा सा मेहनत को बरकरार रखें, सभी का अच्छा रिजल्ट रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं चार नंबर पर कौन है आपका, नीतू कुमारी। अच्छा ये नीतू कुमारी कौन है जो पैंसठ मार्क लाई है, और ये नीतू कुमारी कौन है जो कितना मार्क, पचहत्तर मार्क लाई है। यानी दो नीतू कुमारी है, एक पचहत्तर मार्क लाई है और एक कि-, कितना लाई है, पैंसठ लाई है, ठीक है। और देखिए पाँच नंबर पर कौन है, अभी अनीसा कुमारी है। अनीसा कुमारी है पाँच नंबर पे जो पैंसठ नंबर ला करके पाँचवा स्थान प्राप्त की है। वही, वही अगर छठा नंबर की बात करें तो कौन है, नेहा। यानी नेहा क्या की है, पैंसठ मार्क ला करके छठा स्थान प्राप्त की है। और श्वेता की बात करें तो श्वेता क्या है, ये सात नंबर पर है श्वेता, साठ मार्क लाई है। यानी ये कितना क्वेश्चन को सही की है, बारह क्वेश्चन को सही, सही बनाई है, उसकी, उसके लिए कितना मिला है इसको, साठ मार्क्स मिला है। और प्रियंका कुमारी ये कितना मार्क लाई है, देखिए पचपन मार्क। अगले बार कौन था ये, अगले बार टॉपर था ये, ठीक है। थोड़ा सा मेहनत आप कम कर दिए प्रियंका जी, थोड़ा सा मेहनत कीजिए, ठीक है, मेहनत कीजिए तभी तो पहला स्थान मिलेगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नौ नंबर में कौन है, पिंकी। यानी पिंकी पचास मार्क ला करके नाइन्थ नंबर का स्थान अपना रिजर्वेशन कर लिए, ठीक है। अब क्या है, दस नंबर में एलेक्स अभिषेक राज। अच्छा एलेक्स अभिषेक राज क्या क्या है, अभिषेक राज पैंतालीस मार्क लाया है। इसका मतलब कितना, ये नौ गुना पाँच, यानी नौ क्वेश्चन सही किए थे, एक क्वेश्चन पाँच नंबर का, तो नौ पच्चीस पैंतालीस नंबर लाया है, ठीक है। रोहिणी कुमारी, अच्छा रोहिणी कुमारी को देखिए, ये भी पैंतालीस नंबर लाई है, ठीक है, और आगे देखिए साक्षी पौदार, साक्षी पौदार कितना मार्क लाई है? पैंतालीस मार्क लाई है। और क्या है आगे? राकेश कुमार, राकेश कुमार भी कितना मार्क लाया है? पैंतालीस, फोर्टी फाइव मार्क्स अप टू कितना में? पचहत्तर में, पचहत्तर में पैंतालीस। तो खैर कोई बात नहीं, मेहनत कीजिए, सभी का ठीक हो जाएगा। अभी शुरुआती दौर है, अभी आप लोग कर सकते हैं, एक दो चैप्टर हुआ है और अच्छे से कर सकते हैं आप लोग तैयारी, आप लोग में बहुत क्वालिटी है। ठीक है, आगे देखिए कौन है? नंदनी मेहता। अच्छा, नंदनी मेहता जो है ना चालीस मार्क लाई है, तो कोई बात नहीं नंदनी जी, थोड़ा सा मेहनत को बरकरार करें और जितना थोड़ा सा मेहनत करते हैं उससे थोड़ा सा इंक्रीज करें मेहनत में। अंजू पाल जो है चालीस मार्क्स लाए हैं ये भी। और आगे देखिए रिया, रिया कुमारी, इसका कितना है? पैंतीस, यानी थर्टी फाइव है। और क्या है? निकेता रानी, निकेता रानी यानी तीस मार्क ला करके सत्रह नंबर पे है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं क्या है। रानी राज, रानी राज को देखिए ट्वेंटी फाइव मार्क्स हैं। और शांति नंदा कुमारी, शांति नंदा कुमारी को ट्वेंटी फाइव मार्क्स है, पच्चीस मार्क्स इसको भी है। प्रीति कुमारी को पच्चीस मार्क्स मिला है, यानी ये, ये लोग कितने क्वेश्चन को सही किए थे? फाइव क्वेश्चन को। शुभम शर्मा, शुभम शर्मा जी थोड़ा सा फाइव सोचिए, पंद्रह में से चार क्वेश्चन सही हुआ है, थोड़ा सा मेहनत को अच्छे ढंग से करें। ठीक है, मेहनत कीजिए, थोड़ा सा ठीक हो जाएगा। और ज़्यादा इसमें कुछ तो है नहीं, क्वेश्चन कितना नॉर्मल पूछे थे आप लोग को थोड़ा सा अभी सॉल्यूशन में हम बता देंगे। अब देखिए क्या है, लवली कुमारी, लवली कुमारी यानी ट्वेंटी मार्क्स ये भी लाई है। दिव्या भारती भी पंद्रह मार्क लाया है, ठीक है ना, दिव्या पंद्रह मार्क। आगे देखिए कौन है, कृष्णा गुप्ता, यानी कृष्णा गुप्ता दो क्वेश्चन सही किए हैं और निशा कुमारी केवल केवल एक क्वेश्चन सही किए हैं। तो थोड़ा सा देखिए आप लोग नीचे से थोड़ा सा जो भी है, यानी ये निशा कुमारी और क्या है कृष्णा गुप्ता, दिव्या, लवली, शुभम जी, प्रीति, शांति नंदा, रानी, थोड़ा सा आप लोग मेहनत करें और मेहनत कीजिएगा तो स्वाभाविक है कि मार्क्स आएगा। ठीक है, ऐसा नहीं है कि मेहनत कीजिए मार्क्स नहीं आएगा, मार्क्स आएगा। और अगले संडे से थोड़ा सा लेवल टेस्ट का ऊपर रहेगा और अगले संडे से आप लोग को दो टेस्ट होगा केवल केवल, और हम लेंगे दो टेस्ट, राज सर वो अपना टेस्ट लेंगे और हम लेंगे कितना टेस्ट आपको, दो टेस्ट हम लेंगे। ठीक है, तो चलिए आज जो क्वेश्चन है, आज का क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। तो पहला क्वेश्चन, आपके मोबाइल स्क्रीन पर देख लीजिए, यही क्वेश्चन था ना। अच्छा एक बात बताइए, इसमें क्या था जो आप लोग नहीं बना पाए इसको? इसमें सब कुछ तो दिया हुआ है, ए अनुपात बी दिया हुआ है, क्या कितना दिया है बताइए तो? दो अनुपात तीन दिया है ना। और बी अनुपात सी कितना दिया है ये? चार अनुपात पाँच। अच्छा एक बात बताइए, आप लोग को बताए थे तुरंत यदि ए बी और सी का पूछे तो क्या कीजिएगा, इसको इससे गुना कर दीजिए तो कितना हो जाएगा, चार दूनी आठ, ए का निकल जाएगा चार दूनी आठ, और इसको इससे कर दीजिए तो चार दिया बारह निकल जाएगा, और इससे इसको गुना कर देना है पाँच दिया पंद्रह। अच्छा आठ बारह पंद्रह, देखिए तो कौन सा ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर ए में है ना, आठ बारह पंद्रह। तो कितना आसान क्वेश्चन था, ये तो आपको पढ़ाए हुए थे। अच्छा दूसरा तरीका देख लेते हैं, जो लोग नहीं समझे हैं। अच्छा दूसरा तरीका से बनाते हैं तो कैसे बनेगा ये बताइए तो। दूसरा तरीका से यदि बनाते हैं तब इसको कैसे बनाइएगा। अच्छा यहाँ पर देखिए बी तीन है और यहाँ पर क्या है, बी चार है, इसको तो बराबर करना है ना, इसमें चार से गुना कर दीजिए तो इसको भी चार से, और इसमें तीन से कर दीजिए तो इसको भी तीन से। अच्छा अब कीजिए तो चार दूनी आठ हो जाएगा। यहाँ से थोड़ा सा कलर को यहाँ चेंज कर ले क्या। अब देखिए ए का मान यहाँ से आठ हो जाएगा, बी का मान क्या हो जाएगा, बारह हो जाएगा, और सी का मान कितना हो जाएगा यहाँ से, बी का मान यहाँ से ले लीजिए, यहाँ से बात तो बराबर, और सी का मान यहाँ से पंद्रह हो जाएगा। आठ बारह पंद्रह नहीं हुआ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दो नंबर का। अच्छा दूसरा नंबर क्वेश्चन में क्या है बताइए तो। इसमें थोड़ा सा किया क्या है, उल्टा के पूछ दिया आपको। यहाँ पर बी अनुपात ए दे दिया है, तो ये इससे ही बना सकते हैं थ्री अनुपात टू, और क्या है आपका देखिए सी अनुपात बी, यानी सी अनुपात बी दे दिया है। तो अब देखिए इसमें तो आपको क्या हो जाएगा, टेंशन हो जाएगा ना, थोड़ा सा इसको आप उल्टा के लिख लीजिए। तो आप इसको ए अनुपात बी लिख लीजिए, ए अनुपात बी लिखिएगा तो कितना हो जाएगा, टू इस साइड और थ्री इस साइड। यहाँ थ्री इस टू टू है ना, टू इस साइड ले आइए, थ्री को इस साइड भेज दीजिए, क्या दिक्कत है, बन जाएगा। अब देखिए यहाँ पर है सी अनुपात बी, तो बी को पहले लिख लीजिए, उसके बाद सी को लिखिएगा। तो बी का है चार अनुपात पाँच, सही है क्या। आगे देखिए सी अनुपात डी आपका ठीक ही दिया है, सी अनुपात डी इसका कितना है, सेवन अनुपात सिक्स है ना, सेवन अनुपात सिक्स। अच्छा आपको बताए थे कि यहाँ जब यहाँ जो भी मान आएगा वो ए का आएगा, यहाँ आएगा डी का, यहाँ लास्ट वाला और शुरू वाला आता है, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा यहाँ पर क्या करना है, पूछ क्या रहा है देख लीजिए, डी अनुपात ए यानी ए अनुपात डी हमको निकालना है पहले। तो हम क्या करेंगे, इन सभी को गुना कर देंगे। अच्छा पहले इसको काट लीजिए तो दो तिया छः हो जाएगा क्या? अच्छा अब इसको कीजिएगा सात चौका अट्ठाईस और अनुपात क्या हो जाएगा? पाँच तिया पंद्रह तिया पैंतालीस। अगर हम ए अनुपात डी पूछता यहाँ पर तो ए का मान अट्ठाईस हो जाता और डी का क्या हो जाता? पैंतालीस। लेकिन ससुरा ये पूछ क्या रहा है? डी अनुपात ए पूछ रहा है, तो आपको करना है क्या? पैंतालीस रेशियो ट्वेंटी एट करना है क्या? पैंतालीस रेशियो क्या करना है? अट्ठाईस। देखिए आपके कौन से ऑप्शन है पैंतालीस रेशियो अट्ठाईस, तो आपके ऑप्शन नंबर किसमें है? देखिए डी में है ना, पैंतालीस रेशियो अट्ठाईस है ना, पैंतालीस रेशियो अट्ठाईस, तो आपका ऑप्शन डी सही हो जाता। अच्छा इन क्वेश्चन को कितने लोग नहीं बना पाए हैं, थोड़ा सा इसको यहाँ पर समझ लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तीन नंबर का क्वेश्चन में क्या है, आप लोग को बताए थे यदि रेशियो में रहे तो वो बट्टे में आ जाता है, सेवन बटे एक्स हो जाएगा और बराबर कर दीजिएगा, और सत्रह दशमलव पाँच है बटे में क्या हो जाएगा बाईस दशमलव पाँच। अच्छा एक बात बताइए, यहाँ पर जो है ये दशमलव से ये दशमलव खत्म हो जाएगा क्या? बताइए सभी लोग बताइए। अब इसको जब गुना कीजिएगा तो कितना हो जाएगा बताइए, तो कोना कोनी इसको इससे इसको इससे गुना कर दीजिए तो एक सौ पचहत्तर एक्स बराबर क्या हो जाएगा दो सौ पच्चीस और गुना सात हो जाएगा क्या बताइए, दो सौ पच्चीस गुना सात हो जाएगा ना। अब आगे देखिए क्या होता है, आगे जो कि एक्स को इधर रखिएगा दो सौ पच्चीस गुना सात बटे एक सौ पचहत्तर। अच्छा इसको काटिएगा तो कितना बार में कटेगा ये, ट्वेंटी फाइव बार में कट जाएगा। अब क्या आपका बच गया एक्स बराबर दो सौ पच्चीस और बटे पच्चीस। अच्छा इसको अब जो भागा दीजिए तो कितना हो जाएगा, पच्चीस अठारह दो सौ होता है ना, पच्चीस नौ में दो सौ पच्चीस, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा सही नाइन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला देखते हैं चार नंबर का। अच्छा चार नंबर में बताइए तो क्या है, वही बताइए इसमें कुछ है क्या, ए बटे बी, यानी ए का मान आपको दे दिया है, बी का मान दे दिया है, यानी उसमें ए और बी का मान पुट खाली करना है, और बी बराबर क्या है थ्री है। तब यहाँ पर पूछा है three A plus two B और बटे में क्या है three A minus two B. आपको क्या करना है, थ्री तो आप लिखिएगा और ए के जगह पर क्या लिखा है, ए का मान चार है, गुना चार कर दीजिएगा, प्लस टू लिखिएगा यहाँ से टू, और बी है, बी का मान तीन है, तीन रख दीजिए और बटे कर दीजिए कितना, यहाँ से तीन लिखिएगा क्या, और ए का मान है यहाँ पर चार और माइनस दिया है यहाँ पर, देखिए कहाँ है माइनस, चलिए ब्लैक से देखिए माइनस, और ये टू है तो टू तो लिखिएगा माइनस दे करके टू, बी का मान है थ्री गुना थ्री लिखिएगा। अच्छा इसको अब आप गुना कीजिए तो कितना होगा, चार तिया बारह, और यहाँ क्या हो जाएगा छः, बारह छः अठारह हो जाएगा क्या बत, ऊपर में बताइए, बारह प्लस छः अठारह हो गया, और नीचे क्या हो जाएगा आपका चार तिया बारह, बारह में से छः चल जाएगा तो छः, ठीक है, बारह में से छः चल जाएगा तो छः बचेगा। तो यहाँ देखिए अब आपका क्या होगा, यहाँ आंसर क्या आएगा, यहाँ कैलकुलेशन कीजिएगा इसको तो क्या हो जाएगा अठारह बटे छः, यानी तीन बार में कट जाएगा, आपका ऑप्शन बी आ जाएगा तीन। ठीक है, यही तो पूछ रहा था, और क्या पूछ रहा था बताइए, कुछ था आंसर क्वेश्चन में क्या। चलिए नेक्स्ट देखते हैं पाँच नंबर का। अच्छा पाँच नंबर में भी तो सेम क्वेश्चन है ना, एक्स का मान दिया हुआ है थ्री, एक्स का मान क्या दिया है थ्री, तो एक्स का मान जो थ्री है थ्री और वाई का मान क्या दिया है आपका देखिए फोर। अच्छा इसमें आपको थ्री फोर थ्री इसको पुट करना है, क्या करना है पुट करना है। तो पहले आप लिख लीजिए seven by six by seven plus, अच्छा वाई का मान यहाँ पर, वाई का मान देखिए कितना है, वाई का मान यहाँ पर कितना है फोर है ना, तो फोर लिख लीजिए, माइनस एक्स का पूछ रहा था एक्स का थ्री, नीचे में भी वाई है, वाई प्लस है एक्स थ्री, इसको कीजिएगा तो सिक्स बटे सेवन आएगा प्लस चार में से तीन जाएगा तो एक बचेगा क्या, और चार तीन सात, इसका एलसीएम लीजिएगा तो सात हो जाएगा, बटे में छः प्लस एक, यानी इस सात बटे सात हो करके कट करके एक हो जाएगा इसका आंसर। तो आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी राइट हो जाएगा। हो जाएगा क्या बताइए। चलिए अगला देखते हैं, ये सब क्वेश्चन में है नहीं कुछ, थोड़ा सा आप लोग अच्छे से बनाते तो सभी स्टूडेंट पंद्रह में से पंद्रह क्वेश्चन बना लेते हैं। छः नंबर का क्वेश्चन में दिया है क्या, एक्स वाई का मान तो दिया है ना, एक्स बराबर टू है, वाई बराबर क्या है वन है। अच्छा इसमें पुट कीजिए तो एक्स का स्क्वायर है तो दो का स्क्वायर कर दिए, एक का स्क्वायर कर दिए, ठीक है क्या। अब है एक्स का स्क्वायर, अब प्लस है वन का स्क्वायर, इसको कीजिएगा तो चार और एक का स्क्वायर कीजिएगा तो एक ही आएगा, तो चार चार हो जाएगा माइनस वन हो जाएगा क्या, और रेशियो है तो रेशियो ले लीजिए, इसका हो जाएगा चार और प्लस एक का स्क्वायर कीजिएगा तो वन, यहाँ प्लस था यहाँ माइनस था, तीन अनुपात पाँच। देखिए तो आपके कौन सा ऑप्शन में तीन अनुपात पाँच है, तो ऑप्शन नंबर बी में है ना तीन अनुपात पाँच, ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा साथियों, राइट हो जाएगा। चलिए सेवन नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, इतना तो आप लोग समझ गए होंगे। सात नंबर में क्वेश्चन में तो सेम चीज़ दिया हुआ है ना, आपको क्वेश्चन सिर्फ एक ही पैटर्न से बहुत क्वेश्चन आया था। ए का मान है थ्री और बी का मान कितना है फोर, आपको इसमें खाली पुट करना है, सिक्स गुना ए का मान थ्री है प्लस बी का मान फोर है, अनुपात दे देना है, फोर है, ए का मान थ्री है प्लस फाइव बी का मान फोर है। अच्छा इसको बनाइएगा तो कितना होगा, छतरी अठारह चार बाईस हो जाएगा, अनुपात इतना कितना हो जाएगा, चार तिया बारह और बीस कितना हो जाएगा, बत्तीस, ग्यारह दूनी बाईस और सोलह दूनी बत्तीस, यानी इलेवन अनुपात सिक्सटीन, ठीक है, ग्यारह अनुपात सोलह, तो इस इतना क्या हो जाएगा आपका आंसर राइट हो जाएगा। देखिए आपके ऑप्शन नंबर डी में है ना, ग्यारह अनुपात सोलह, ये आपका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं आठ नंबर का। आठ नंबर में है कुछ क्या बताइए तो, सेम पैटर्न पर सभी क्वेश्चन था, आप लोग नहीं बना पाए, तो बहुत दुख की बात है। एम का भी मान है यहाँ पर फोर और एन का मान है कितना फाइव। अच्छा इसको कीजिएगा तो थ्री गुना एम का मान कितना है फोर और प्लस क्या है फाइव, एन का मान कितना है फाइव। नीचे देखिए सिक्स गुना एम का मान यहाँ से ले लीजिए फोर दे दीजिए, एम का प्लस एन का मान कितना है यहाँ पर देखिए फाइव। इसको कीजिए गुना तो कितना हो, चार तिया बारह और पच्चीस कितना हो जाएगा, सैंतीस हो जाएगा ना। और इसको कीजिए छः चौका चौबीस पाँच उनतीस, यानी सैंतीस बट्टा उनतीस। देखिए आपके कौन से ऑप्शन में है सैंतीस बट्टा उनतीस, तो आपके ऑप्शन नंबर सी में है ना सैंतीस बट्टा उनतीस, तो क्या नहीं है सैंतीस बट्टा उनतीस बताइए, तो ये क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा ना। चलिए नाइन नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। नौ नंबर का क्वेश्चन है एक्स रेशियो वाई बराबर टू रेशियो थ्री है, एक्स बराबर भी थ्री है, वाई बराबर भी क्या है टू है। अब इसमें कह रहा है मान पुट करने, तो मान पुट कर दीजिए, तो मान पुट करने में किसी को परेशानी परेशानी टू गुना थ्री का स्क्वायर प्लस थ्री गुना वाई के जगह पर टू है तो टू का स्क्वायर, अनुपात ले लीजिए, और क्या है थ्री गुना एक्स के जगह पर थ्री, थ्री का स्क्वायर और माइनस टू गुना वाई के जगह पर टू, टू का स्क्वायर। अब इसका थोड़ा सा हल कीजिए तो कितना हो जाएगा, तीन तिया नौ दूनी अठारह हो जाएगा, प्लस क्या हो जाएगा दो दूनी चार, दो दूनी चार तिया बारह, और रेशियो ले लीजिए कितना हो जाएगा तीन तिया नौ तिया सत्ताईस और माइनस क्या हो जाएगा दो दूनी चार दूनी आठ। अच्छा इसको जब सॉल्व कीजिएगा आप तो कितना आंसर आएगा, अठारह बारह तीस होता है, सभी को मालूम है, और इसको यहाँ से घटाइएगा तो कितना हो जाएगा उन्नीस हो जाएगा, यानी तीस अनुपात उन्नीस। देखिए आपके कौन से ऑप्शन में है तीस अनुपात उन्नीस, तो आपके ऑप्शन नंबर किस में है बताइए, ऑप्शन नंबर डी में है क्या, देखिए यहाँ पर डी तीस अनुपात उन्नीस, तो ये क्या हो जाएगा आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए टेन नंबर का। अच्छा टेन नंबर में क्या है, आप लोग को थोड़ा सा हम बताए थे कि टू ए है बराबर थ्री बी है बराबर क्या है फोर सी, तब पूछ रहा है ए अनुपात बी अनुपात सी बराबर पूछ रहा है ना। अच्छा एक बात बताइए, हम बोले थे ए वाला को पूछेगा तो थोड़ा सा इसको भूल जाइएगा, इसको इसको गुना कीजिएगा बारह हो जाएगा। अब देखिए टू ए था, अब बी वाला को भूल जाइए, थ्री बी को भूल जाइए, अब गुना किसको करना है, फोर टू को, आठ हो जाएगा क्या। अब क्या करना है आपको, सी का पूछ रहा है तो फोर को भूल जाइए, तीन दूनी छः, इसको काटिएगा तो छः दूनी बारह, चार दूनी आठ और तीन दूनी छः, छः चार तीन हो जाएगा क्या, छः चार तीन, आपके ऑप्शन नंबर सी है ना, छः चार तीन, तो ये क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। अच्छा, इसका दूसरा तरीका बनाने का दिखा बताते हैं आपको, यहाँ नहीं समझे होंगे ना, ए का पूछ रहा है तो दो को छोड़ दिए, तीन और चार को गुना कर दीजिए, ए का पूछ रहा है तो इसको इसको, अगर बी का पूछेगा तो इसको इसको, अगर सी का पूछेगा तो किसको इसको करना है, इसको इसको, ठीक है। अच्छा, दूसरा तरीका इसका हम बताते हैं, दूसरा तरीका से देख लीजिए कितना आता आंसर, जो लोग इस तरीका को फॉलो नहीं करते हैं। टू ए है बराबर है थ्री बी बराबर क्या है, फोर सी। इसको क्या कीजिए, इसका सभी का एलसीएम ले लीजिए, कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा क्या, बारह। तो यहाँ पर आप लिख दीजिए पहले two A, two A ratio three B ratio four C, बटे में बारह कर दीजिए, सभी के बटे में बारह कर दीजिए, इसको इसको काटिएगा छः हो जाएगा, इसको इसको काटिएगा तो कितना चार, और ये क्या हो जाएगा तीन, तो छः चार तीन यहाँ से भी निकल रहा है तो आपका यही हो जाएगा आंसर, राइट हो जाएगा। हो जाएगा क्या बताइए, अगर समझ गए हैं तो बताइए, ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं ग्यारह नंबर का। अच्छा, ये क्वेश्चन तो क्या है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बताए भी थे, और इस टाइप का क्वेश्चन बहुत सारा आपके Bihar paramedical के एग्जाम में पूछा जाता है। तो देखिए क्या कहा है, एक लड़की को एक संख्या को तिरपन से गुना करने के लिए कहा गया था। कितना से गुना करने के लिए कहा गया था, तिरपन से। लेकिन वो कौन चीज़ किया, गलती से सुन लिया, क्या हो सकता है ऊंचा सुनता हो तो पैंतीस से गुना कर दिया। तो आप क्या कीजिए, पहले तिरपन एक्स लिख लीजिए और क्या कीजिए इसको पैंतीस एक्स लिख लीजिए माइनस में। अब देखिए यहाँ पर कह क्या रहा है, वो जो पैंतीस से जो गुना कर दिया तो उसका जवाब जो है ना सही जवाब से इतना कम हो गया, तो बारह सौ छः लिख दीजिए, कितना कम हो गया, बेसी हो गया, यहाँ पर लिख देना है। इसको घटाइए तो कितना होता है, सॉरी यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर पैंतीस हो जाएगा, क्या पैंतीस हो जाएगा, पैंतीस एक्स। तो अब इसको घटाइए तो कितना होता है, तेरह में से पाँच गया तो आठ हो जाएगा, एक बचेगा, ठीक है, अठारह हो गया, अठारह एक्स बराबर कितना हो जाएगा, बारह जीरो छः। इसको जब काटिएगा तो कितना बार में कटेगा बताइए, कितना बार में कटेगा, एक्स बराबर रख लीजिए तो बारह जीरो छः बटे अठारह हो जाएगा क्या, बारह जीरो छः बटे अठारह। इसको काटिएगा तो कितना बार में कटेगा, अठारह छः कितना होता है बताइए, एक सौ दो होता है क्या, अच्छा पहले इसको छः से काट लीजिए, छत्री अठारह हो गया, छः दूनी बारह और छः इकाई छः हो गया, तीन से इसको अब काट लीजिए, तीन छः का अठारह, दो बचा तीन सत्ता इक्कीस, यानी सिक्सटी सेवन, सड़सठ हो जाएगा आपका राइट आंसर, सड़सठ हो जाएगा क्या सड़सठ। चलिए नेक्स्ट देखिए बारह नंबर का। बारह नंबर में कहा गया है यदि किसी संख्या को बत्तीस से भाग देने पर उनतीस शेष बचते हैं, उसी संख्या को आठ से भाग देने पर शेष क्या बचेगा। तो आपको हम बताए थे कि बत्तीस से हमको कुछ लेना देना नहीं है, ठीक है, हमको किससे मतलब है, ये उनतीस से मतलब है। उनतीस में आप क्या कीजिए, इससे भाग दे दीजिए आठ से, आठ तिया चौबीस हो गया ना, और यहाँ क्या हो जाएगा, गुना हो जाएगा, और कितना हो जाएगा यहाँ पर पाँच, ये क्या बचेगा आपका, शेष बच जाएगा। बच जाएगा क्या बताइए, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी बचेगा ना, फाइव शेष। चलिए यहाँ तक समझ गए होंगे। नेक्स्ट देखते हैं तेरह नंबर का। अच्छा तेरह नंबर में क्या पूछा है, यदि दो संख्या का योग यानी ए प्लस बी, इसका मान दिया है पचहत्तर, अब आगे देखिए उनके वर्गों का अंतर यानी ए स्क्वायर और माइनस बी स्क्वायर, वर्गों का अंतर यही तो होगा ना, पंद्रह सौ दिया है। तब कह रहा है दोनों संख्या का अंतर क्या, यानी ए माइनस बी पूछा है। अच्छा पहले आप लोग ये चीज़ बताइए कि A square minus B square का फॉर्मूला किसको किसको पता है। A square sorry A square minus B square का इसका क्या हो जाएगा, ए प्लस बी हो जाएगा और इंटू में क्या हो जाएगा, ए माइनस बी। तो देखिए आप यहाँ पर ए प्लस बी का मान दिया है, किसका मान, इसका ए प्लस बी का मान दिया है, A square minus B square का मान दिया है, इसका मान तो दे दिया है, दिया है क्या, इसका मान भी दे दिया है पचहत्तर। अब यहाँ पर हो गया ए माइनस बी, पचहत्तर को यहाँ भेज दीजिए तो ए माइनस बी का मान निकल जाएगा, बताइए। चलिए पचहत्तर को यहाँ भेज दीजिए, पंद्रह सौ बट्टे पचहत्तर बराबर क्या हो जाएगा, ए माइनस बी। इसको काटिएगा तो कितना हो जाएगा, पचहत्तर दूनी डेढ़ सौ होता है ना, बीस, यानी ए माइनस बी का मान कितना हो जाएगा, ट्वेंटी हो जाएगा। हो जाएगा क्या बताइए। देखिए आपके कौन से ऑप्शन में है ट्वेंटी, आपके ऑप्शन नंबर बी में है ना ट्वेंटी, तो आपका ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा साथियों, यहाँ पर राइट हो जाएगा। हो जाएगा क्या, ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अच्छा इसमें क्या पूछा था आपसे कि इतना गुना इतना गुना इतना गुना इतना के गुणनफल में इकाई का अंक क्या होगा, यानी राइट से पहला डिजिट क्या होगा अगर इसको गुना करेंगे तो। तो आपको बताए थे ना, पर लास्ट वाला सभी का अंक ले लीजिए, eight cross nine cross six cross two ले लीजिए। इसको इससे गुना कीजिए कितना होता था, बहत्तर होता है ना, सेवन को छोड़ दीजिए टू ले लीजिए, इसको इससे कीजिए तो कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा ना, वन को छोड़ दीजिए फिर टू ले लीजिए, टू को टू से कीजिएगा तो फोर, यानी राइट से पहला डिजिट क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, तो आपका आंसर भी फोर हो जाएगा। हो जाएगा क्या बताइए।
नहीं होगा। सभी का यूनिट डिजिट ले लीजिए, यूनिट डिजिट, और उसको गुना कर दीजिए, देखिए जो आएगा यूनिट डिजिट जो आएगा उसका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं लास्ट क्वेश्चन। एक लड़के को एक संख्या को बारह से गुना करने के लिए कहा गया था। इस ससुरा इस बार क्या किया, बारह से करने कहा था तो इसको दो को उल्टा दिया। मान के इसका कोई जवाब होता, अब दो को इस साइड लिख दिया, एक को इस साइड लिख दिया, दो को इस साइड, एक को इस साइड। तब कह रहा है सही उत्तर, उसका उत्तर जो आया सही उत्तर से तिरसठ ज़्यादा आ गया, स्वाभाविक है। उसको कहा था कम से गुना करने के लिए, वो कौन चीज क्या दो को उल्टा दिया, एक को इधर कर दिया, इक्कीस से गुना कर दिया तो आंसर नहीं आएगा ज़्यादा, बताइए तो नहीं आएगा, बताइए। चलिए तो कैसे बनेगा ये बताते हैं। पहले ज़्यादा वाला लिख लीजिए इक्कीस एक्स, लेकिन कहा कितना था बारह एक्स से करने, कितना ज़्यादा हो गया तिरसठ ज़्यादा हो गया ना। इसको घटा लीजिए तो कितना हो जाएगा यहाँ पर बारह नौ इक्कीस होता है, नौ एक्स बराबर कितना हो जाएगा तिरसठ, और एक्स बराबर कितना हो जाएगा, इसको काटिएगा तो सेवन आ जाएगा क्या, बताइए तो सेवन आ जाएगा ना, एक्स बराबर सेवन, तो क्या हो जाएगा इसका right answer option number A हो जाएगा क्या, बताइए, सेवन आ जाएगा ना। चलिए यहाँ तक आपका क्वेश्चन था जो आपको कल दस बजे टेस्ट में मिला था, ठीक है ना। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी इस क्वेश्चन को अच्छे से समझे होंगे और प्रैक्टिस भी अच्छा जारी रखिए आप लोग, आप लोग का मार्क्स ठीक ठाक हो जाएगा और अगले संडे से कुछ नया तरीका से सब कुछ होगा, ठीक है। तब मिलते हैं आठ बजे मैथ की क्लास को लेकर के, तब तक के लिए जय हिंद।